हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लेके आ गए हैं BA 1st year वालों के लिए, जिन्होंने geography लिया हुआ है उनके फ़र्स्ट पेपर के लिए टोटल 500 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है ये, और इस सीरीज का ये हमारा सातवां वीडियो है। अभी तक हमने छः पार्ट अपलोड कर दिए हैं, तो यदि आपने छः पार्ट तक अभी नहीं देखा है तो जाइए चैनल पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप देख पाओगे वीडियो को, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, वहाँ पर मैंने प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर भी आप क्लिक करके वीडियो को देख पाएंगे। फ्रेंड्स ये सीरीज़ इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यदि आप इसको तैयार कर लेते हैं तो आपको अपने एग्जामिनेशन में 80 से 90% क्वेश्चंस इसी सीरीज़ से देखने को मिलेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सीरीज़ है, वीडियो को पूरा देखें और एक ही बार में याद करने का प्रयास करें। एक बार में याद नहीं होता तो दो बार देखें और पूरा अच्छे से ये पूरी सीरीज़ कंप्लीट कर लें। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है 151। अभी तक हमने टोटल पार्ट 6 तक में 150 क्वेश्चंस को कंप्लीट करवा दिया है और इसमें हम चलने वाले हैं 151 नंबर क्वेश्चन से। क्वेश्चन कहता है लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर निर्मित चट्टानों को क्या कहते हैं? प्लूटोनिक चट्टानें कहते हैं, वाल्केनिक चट्टानें कहते हैं, रूपांतरित चट्टानें कहते हैं, डी ऑप्शन आपका है परतदार चट्टानें कहते हैं। तो ऐसी चट्टानों को हम बोलते हैं प्लूटोनिक चट्टानें। लावा के ठोस होने के फलस्वरूप पृथ्वी के अंदर जो चट्टानें निर्मित होती हैं उनको हम बोलते हैं प्लूटोनिक चट्टानें। ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 152। ज्वालामुखी में किसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है एटना, ऑप्शन नंबर बी है पेली, या फिर सी ऑप्शन नंबर है स्ट्राम्बोली, डी ऑप्शन आपका है वेसुवियस। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी स्ट्राम्बोली को ज्वालामुखी, देखो स्ट्राम्बोली एक ज्वालामुखी है और ये इसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। स्ट्राम्बोली क्या है? ज्वालामुखी है जिसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है। तो आपको याद रखना है स्ट्राम्बोली इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आपके पूछा गया है, तो अच्छे से याद कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 153। विश्व में तीन चौथाई से भी अधिक ज्वालामुखी पाए जाते हैं, अभिसारी सीमांत क्षेत्र में पाए जाते हैं। सी ऑप्शन आपका है अभिसारी सीमांत क्षेत्र में पाए जाते हैं, बी ऑप्शन आपका है संरक्षक सीमांत क्षेत्र में पाए जाते हैं, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका राइट आंसर है अभिसारी सीमांत क्षेत्र में विश्व की तीन चौथाई ज्वालामुखी पाई जाती हैं। तो आपने याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है फोटोबैक्सी, फ्यूजियामा या फिर किलायू, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी है वेसुवियस। तो किलायू जो है ये संसार का सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी है, आपको इसको याद रखना है। किलायू हमारा क्या है? ये संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 155।
ज्वालामुखी क्रिया द्वारा निर्मित मिट्टी क्या होती है? लाल मिट्टी होती है, काली मिट्टी होती है, काप मिट्टी होती है, या फिर डी ऑप्शन आपका लेटराइट मिट्टी होती है। तो ज्वालामुखी क्रिया द्वारा जो मिट्टी का निर्माण होता है वो हमारा होता है काली मिट्टी का। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 156, विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी किस पेटी में पाए जाते हैं? मध्य महाद्वीपीय पेटी में पाए जाते हैं, अंध महासागरीय पेटी में पाए जाते हैं, सी ऑप्शन आपका हिंद महासागरीय पेटी में पाए जाते हैं, डी ऑप्शन आपका है परिप्रशांत पेटी में पाए जाते हैं। तो देखिए विश्व में सर्वाधिक ज्वालामुखी जो है ये परिप्रशांत पेटी में पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा हमारा राइट आंसर, आप लोग अच्छे से याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 157, ज्वालामुखी से निर्मित लहरदार आकृति को क्या कहते हैं? देखो ज्वालामुखी से बहुत सारी आकृतियां निर्मित होती हैं जब ये ठंडे हो जाते हैं, ठीक है। जब लावा ठंडा होता है तो वो बहुत सारी आकृतियों का रूप ले लेता है। तो उसमें से बताना है कि लहरदार आकृति को हम क्या कहते हैं, उसको किस नाम से जानने जानते हैं। ऑप्शन नंबर ए में है लैकोलिथ, बी है फैकोलिथ, सी है बैथोलिथ, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी है लोपोलिथ। तो लावा के जमने के बाद जो हमारी लहरदार आकृति बनती है उसको हम बोलते हैं फैकोलिथ। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 158, जब वायु का एक समूह क्षेत्रीय अस्थिरता की वजह से ऊपर उठता है और ऊपर उठने की वजह से ठंडा होता है तो किस किस्म का अवक्षेपण होने की संभावना होती है? देखिए क्वेश्चन को ध्यान से समझें। जब वायु का एक समूह क्षेत्रीय अस्थिरता की वजह से ऊपर उठता है और ऊपर उठने की वजह से ठंडा होता है तो किस किस्म का अवक्षेपण होने की संभावना होती है? ऑप्शन नंबर ए है चक्रवाती प्रक्षेपण, बी है पर्वतीय प्रक्षेपण, सी है वाताग्र प्रक्षेपण, डी है संवहनी प्रक्षेपण। तो हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी वाताग्र प्रक्षेपण। तो option number C is the right answer. Next question देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 159, निम्न ज्वालामुखी उद्गार प्रकारों में से कौन सा प्राय विस्फोटक नहीं होता है? आपको बताना है निम्न ज्वालामुखी उद्गार प्रकारों में से कौन सा विस्फोटक नहीं होता है। ऑप्शन नंबर ए हमारे पास है पीलियन, ऑप्शन नंबर बी हमारे पास है हवाईयन, सी ऑप्शन आपका है स्टोम्बोलियन, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी है वाल्केनियन। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हवाईयन जो ज्वालामुखी फटने का प्रकार है या फिर ज्वालामुखी उद्गार का जो प्रकार है इसके फटने से विस्फोट नहीं होता है, आपको ये बात याद रखनी है। ऑप्शन नंबर हमारा बी रहेगा राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 160, पीले रंग का हल्का भार गाढ़े लावे का नाम क्या है? देखिए यहाँ पर समझिए कि पीले रंग का हल्का भार है तथा गाढ़े लावा का नाम क्या है। ए है बेसिक लावा, बी है एसिड लावा, सी है मैग्मा, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तो राइट आंसर आपका है option number B acid lava. पीले रंग का हल्का भार वाला तथा गाढ़े लावे का नाम जो होता है वो एसिड लावा है। एसिड लावा की ये प्रॉपर्टीज होती हैं, तो आपको इन तीनों को याद रखना है। यहाँ पर दिया गया ऑप्शन नंबर सी में मैग्मा, तो जो हमारी भूपर्पटी के नीचे द्रव अवस्था में पदार्थ पाए जाते हैं जो कि काफ़ी गर्म होते हैं, उनको हम मैग्मा कहते हैं। जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो जो हमारा पदार्थ बाहर निकलता है उसको हम लावा बोलते हैं। तो इसको भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 161, सबसे तेज गति कौन सी लहरें हैं? ठीक है, सबसे तेज गति की कौन सी लहरें हैं? ऑप्शन नंबर ए में दिया गया आपको एल लहरें, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है द्वितीयक लहरें, ऑप्शन नंबर सी में है प्राथमिक लहरें, डी ऑप्शन आपका है उपर्युक्त सभी। तो आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्राथमिक लहरें जो हैं इनकी गति सबसे तेज होती है, तीव्र होती है। तो सी रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 162, भूकंप आने का क्या कारण है? देखो अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है भूकंप आने का क्या कारण है, तो बताना है आपको। ऑप्शन नंबर ए है ज्वालामुखी उद्भेदन, बी ऑप्शन आपका है भू संतुलन में अव्यवस्था आ जाने पर, सी ऑप्शन आपका है ग्रंथन, डी ऑप्शन आपका है उपर्युक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। देखो भूकंप आने के ये तीनों कारण है, तो आपको तीनों कारण को याद करना है। हमारा डी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पीली ज्वालामुखी किस द्वीप में पाई जाती है? मार्टिनिक में पाई जाती है, लिपारी में पाई जाती है, सिसिली में पाई जाती है, या फिर जमैका में पाई जाती है? तो यह पाई जाती है मार्टिनिक में। ठीक है, पीली ज्वालामुखी किस द्वीप में पाई जाती है? तो यह मार्टिनिक द्वीप में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 164, सुनामी क्या है? ज्वालामुखी उद्गार है, भूकंप है, सागरी तली में उच्च रिएक्टर भूकंपी लहरें हैं, डी है उपर्युक्त सभी। राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर सी, सागरी तली में उच्च रिएक्टर भूकंपी लहरें हैं। क्या है सुनामी, क्या होती हैं? सागरी तली में उच्च रिएक्टर भूकंपी लहरें होती हैं। ऑप्शन नंबर सी रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 165, भूकंप का सकारात्मक प्रभाव छांटिए। भूकंप का सकारात्मक प्रभाव छांटिए। ऑप्शन नंबर ए आपके पास है झीलों का निर्माण होता है, ऑप्शन नंबर बी है जल स्रोतों की उत्पत्ति होती है, सी ऑप्शन आपका है बहुमूल्य खनिज बाहर आ जाते हैं, डी ऑप्शन आपका है उपर्युक्त सभी। तो राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी। तीनों के तीनों जो हैं भूकंप के सकारात्मक प्रभाव हैं, इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 166, पर्वत का ढाल जो अधिकतम वर्षा प्राप्त करता है क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए में आपके पास है पवन विमुखी ढाल कहलाता है, बी है गर्म ढाल कहलाता है, सी वृष्टि ढाल कहलाता है, डी आपका है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, पर्वत का जो ढाल होता है जो अधिकतम वर्षा प्राप्त करता है इसको हम कहते हैं वृष्टि ढाल। क्या कहते हैं? वृष्टि ढाल। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 167, उष्णकटिबंधीय चक्रवात इन अक्षांशों के बीच मिलते हैं। देखो आपको बताना है उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो होते हैं किन अक्षांशों के बीच मिलते हैं। ऑप्शन नंबर ए है 10 डिग्री उत्तर से 10 डिग्री दक्षिण तक। ऑप्शन नंबर बी में आपके पास है 20 डिग्री उत्तर से 20 डिग्री दक्षिण तक। सी ऑप्शन आपके पास है 30 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री दक्षिण तक, या फिर आपका लास्ट ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी 30 डिग्री उत्तर दक्षिण से 60 डिग्री उत्तर दक्षिण तक। हमारा राइट आंसर है उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो पाया जाता है ये 30 डिग्री उत्तर दक्षिण अक्षांश से 60 डिग्री उत्तर दक्षिण अक्षांश के बीच में पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 168, विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हुआ है। विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? ऑप्शन नंबर ए है आपके पास प्राचीन मोड़दार पर्वत, बी है नवीन मोड़दार पर्वत, सी है आपके पास अपशिष्ट पर्वत, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी ब्लॉक पर्वत। तो विश्व की सबसे ऊंची जो चोटियां पाई जाती हैं वो पाई जाती हैं हमारी प्राचीन तथा मोड़दार पर्वत में पाई जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 169, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कहाँ है? Himalaya, Andes, Rockies, Alps. Right answer है ऑप्शन नंबर बी एंडीज। सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला कहाँ पर है? तो ये एंडीज में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 170, एंडीज पर्वत श्रेणी निम्न में से किस महाद्वीप में स्थित है? एंडीज पर्वत श्रेणी निम्न में से किस महाद्वीप में स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर बी है यूरोप, सी है दक्षिण अमेरिका, डी है एशिया। तो एंडीज पर्वत श्रेणी जो है ये दक्षिण अमेरिका में स्थित है, ठीक है। एंडीज पर्वत श्रेणी ये दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है, तो आपने इसको याद कर लेना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 171, दक्षिण आल्प्स पर्वत मालाएं स्थित है कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में, दक्षिण अफ्रीका में, सी अंटार्कटिका में, डी है न्यूजीलैंड में।
राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी न्यूजीलैंड में। दक्षिण आल्प्स पर्वत कहाँ पर पाए जाते हैं? ये है न्यूजीलैंड में। तो डी हमारा रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, यूरोप की कौन सी पर्वत श्रृंखला है आपको वो बताना है। आल्प्स, एंडीज, हिमालय, राकीज। तो यहाँ पर जो आल्प्स पर्वत श्रृंखला है ये यूरोप में है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा जो है ये राइट आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 173, हाइट पर्वत पाए जाते हैं कहाँ पर पाए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए है कनाडा में पाए जाते हैं, बी रूस में पाए जाते हैं, सी नॉर्वे में, या फिर लास्ट ऑप्शन आपका डी ऑप्शन नंबर संयुक्त राज्य अमेरिका में पाए जाते हैं। तो जो ये हमारे हाइट पर्वत हैं ये कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका में। डी हमारा रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 174, किलिमंजारो है क्या है भाई किलिमंजारो? ऑप्शन नंबर ए है आग्नेयगिरी है। आग्नेयगिरी को हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं ज्वालामुखी। ठीक है, ज्वालामुखी क्या बोलते हैं? ज्वालामुखी भी बोलते हैं। इंग्लिश में इसको बोलते हैं वेलकानो। तो आपको ये सारे नाम याद रखने हैं। ठीक है, क्वेश्चन कभी-कभी घुमा दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए में आपके पास है आग्नेयगिरी, ऑप्शन नंबर बी है द्वीप, ऑप्शन नंबर सी है भ्रंग, या फिर ऑप्शन नंबर डी है नदी। तो देखिए जो हमारा ये किलिमंजारो है ये एक प्रकार का हमारा ज्वालामुखी है। अब ज्वालामुखी है तो ज्वालामुखी को हम अग्निगिरी के नाम से भी जानते हैं, वेलकानो के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए रहेगा राइट आंसर, आग्नेयगिरी। किलिमंजारो क्या है? यह एक आग्नेयगिरी है या फिर यह एक ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 175, अफ्रीका का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट किलिमंजारो कहाँ पर स्थित है भाई? केन्या में है, तंजानिया में है, सी ऑप्शन आपका मालवी में है, या फिर डी ऑप्शन आपका जाम्बिया में है। तो माउंट किलिमंजारो जो है ये स्थित है ऑप्शन नंबर बी तंजानिया में। तो इसको आपको याद रखना है, माउंट किलिमंजारो जो है ये हमारी तंजानिया में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी रहेगा हमारा राइट आंसर है। निम्न में से कौन रेजिड युल पर्वत का उदाहरण है? ऑप्शन नंबर ए है हिमालय, ऑप्शन नंबर बी है किलिमंजारो, सी है एटना, डी है अरावली। तो राइट आंसर आपका है option number D Aravalli. Aravalli जो है ये रेजिड युल पर्वत का एक उदाहरण है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 177, ड्राकेन्सबर्ग पर्वत किस देश में स्थित है? बोत्सवाना, नमीबिया, दक्षिण अफ्रीका, डी है जाम्बिया। तो ये स्थित हमारा है दक्षिण अफ्रीका में। ऑप्शन नंबर हमारा सी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि किस महाद्वीप में जो है एटलस पर्वत स्थित है, एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया या फिर यूरोप में। तो यह हमारा स्थित है अफ्रीका में। तो ऑप्शन नंबर बी रहेगा हमारा राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 180, माउंट टिटलिस स्थित है, कहाँ पर स्थित है? जर्मनी में, फ्रांस में, स्विट्जरलैंड में, डी आपका है संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो राइट आंसर हमारा है स्विट्जरलैंड में। ठीक है, आपको नहीं याद रखना है। माउंट टिटलिस स्थित है, कहाँ पर स्थित है? ये हमारा है स्विट्जरलैंड में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 181, पर्वत की गणना किस श्रेणी के स्थल रूपों में की जाती है? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, पर्वत की गणना किस श्रेणी में की जाती है? तो ऑप्शन नंबर डी, द्वितीय श्रेणी के स्थल रूपों में की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 182, पर्वतों की उत्पत्ति से संबंधित रेडियो सक्रियता सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? जाली, डेली या फिर डाना ने? डी ऑप्शन आपका है रीड ने। राइट आंसर हमारा है ऑप्शन नंबर ए, पर्वतों की उत्पत्ति से संबंधित रेडियो सक्रियता सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया था वो किया था हमारे जाली ने। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है पर्वत निर्माणक भूसन्नति सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए आपके पास है जेफ्रीज, बी है होम्स ने, सी है डेली ने, डी है कोबर ने। तो पर्वत निर्माणक भूसन्नति का सिद्धांत दिया था कोबर ने। तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा हमारा राइट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 184, नवीनतम पर्वतमाला है। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि नवीनतम पर्वतमाला कौन है? सतपुड़ा है, ऑप्सियन है, राकीज है, यूराल है। तो जो नवीनतम पर्वतमाला है वो हमारी है यूराल। ऑप्शन नंबर डी हमारा रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 185, हिमालय पर्वत निम्न में किसके अंतर्गत आता है? तो आपको बताना है हिमालय पर्वत निम्न में किसके अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर ए में आपके पास है ब्लॉक पर्वत की श्रेणियों में आता है, या फिर ऑप्शन नंबर बी आपके पास है नवीन वलित पर्वत, सी हमारा है अवशिष्ट पर्वत, डी हमारा है ज्वालामुखी पर्वत। तो जो हमारा हिमालय पर्वत है ये आता है नवीन वलित पर्वत में। तो आपको याद रखना है कि हमारा हिमालय जो है ये नवीन वलित पर्वत के अंतर्गत आता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 186, इंडीज पर्वत उदाहरण है, किसका उदाहरण है? ऑप्शन नंबर ए है अवशिष्ट पर्वत का, बी है वलित पर्वत का, सी है भ्रंशोत्य पर्वत का, या फिर ऑप्शन नंबर डी आपका ज्वालामुखी पर्वत का। तो हमारा जो इंडीज पर्वत है ये है वलित पर्वत का उदाहरण है।
तो आप लोग अच्छे से याद कर लेंगे, कई बार रिपीट हुआ क्वेश्चन। एंडीज पर्वत उदाहरण है किसका है? वलिद पर्वत का है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन याद हो गया होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 187। इसमें आपको बताना है कि अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। ए है अरावली, बी है आपलेशियन, सी है फ्यूजियामा, डी है विंध्याचल। तो जो हमारा अरावली पर्वत है ये हमारा है अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है, इसको आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर हमारा है 188, निम्न में से कौन भ्रांशोत पर्वत है? यहाँ पर वर्णन है, हाँ, इसको हटा के हम कर लेंगे भ्रांशोत माउंटेन है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए में आपके पास है वासेज, बी आपके पास है ब्लैक फॉरेस्ट, सी है सियरा नेवादा, डी ऑप्शन आपका है इनमें से सभी। तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा हमारा इनमें से सभी, ये तीनों के तीनों हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 189, ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है। ए है प्राचीन मोड़दार पर्वत, बी है नवीन मोड़दार पर्वत, सी है हमारा ज्वालामुखी पर्वत, या फिर हमारा डी है ब्लैक पर्वत। तो इसका जो right answer option number A, प्राचीन मोड़दार पर्वत, ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है ये प्राचीन मोड़दार पर्वत है। तो ए रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 190, हिमालय की उत्पत्ति किस भूसन्नति से हुई है? ऑप्शन नंबर ए है टेथिस, बी है शिवालिक, सी आपका है इंडो ब्रह्मा, डी आपका है गोदावरी। तो जो हमारे हिमालय की उत्पत्ति है ये हुई है टेथिस भूसन्नति से। ऑप्शन नंबर ए है राइट आंसर। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 191, कौन सा पर्वत महाद्वीप जल विभाजक के रूप में जाना जाता है? Option number A Himalaya, B Andes, C है रॉकीज, डी आपका है great dividing range. Right answer आपका ऑप्शन नंबर सी, रॉकीज को जो है पर्वत महाद्वीप जल विभाजक के रूप में जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है पॉइंट पेड्रो अथवा पिडरुटा गाला निम्न में से किस देश का सर्वोच्च पर्वत शिखर है? दक्षिण अफ्रीका, पनामा, चिम्बोरेजो, या फिर आपका ऑप्शन नंबर डी है हुइला। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी चिम्बिराजो, ठीक है, हमारा ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च चोटी है। ऑप्शन नंबर ए है एकांकगुआ, ऑप्शन नंबर बी है ओजोस डेल सेलाडो, बी है चिम्बिरेजो, डी है आपका हुइला।
तो एंडीज पर्वत की जो सर्वोच्चतम चोटी है वो है हमारा एकांक गोवा। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर। याद कर लेना आपको कि एंडीज पर्वतमाला की जो सर्वोच्च चोटी है उसको, उसका नाम है एकांक गोवा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 194, भूसन्नति का जनक किसे कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है कि भूसन्नति का जनक किसे कहा जाता है। हाल एवं डाना को, जाली एवं डेली को, डाना एवं रीड को, होम्स एवं जेफ्रीज को। तो भैया यह कहा जाता है हाल एवं डाना को। भूसन्नति का जनक किसे कहा जाता है? तो हाल एवं डाना को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 195, पिरेनीज पर्वत निम्न में से किन किन देशों के बीच स्थित है? फ्रांस और स्पेन, इंग्लैंड और आयरलैंड, सी है इटली और फ्रांस, डी ऑप्शन आपका है बुल्गारिया और यूनान। तो सही जवाब आपका है ऑप्शन नंबर ए, फ्रांस और स्पेन के बीच पिरेनीज पर्वत जो है ये स्थित है। तो ए रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 196, यूरोप में आल्प्स, उत्तरी अमेरिका में रॉकीज तथा दक्षिण अमेरिका में एंडीज किसका उदाहरण है? देखिए बड़ा यहाँ अच्छा क्वेश्चन दिया गया है। यूरोप में आल्प्स, ठीक है, यूरोप में जो आल्प्स पाया जाता है, उत्तरी अमेरिका में जो रॉकीज पाया जाता है, दक्षिणी अमेरिका में पाया जाता है एंडीज, ये किसका उदाहरण है? अच्छा, ये आपको ये भी याद रखना है, यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन पाया जाता है कि रॉकीज कहाँ का है, तो उत्तरी अमेरिका का है। यूरोप में आल्प्स है, ये भी आपको याद रखना है। दक्षिण अमेरिका में है एंडीज, तो इसको भी आपको याद रखना है। ये सारे के सारे किसके उदाहरण है वो आपको बताना है। वलित पर्वत के हैं, ब्लॉक पर्वत के हैं, सी है विच्छेदित पर्वत के हैं, डी ऑप्शन आपका है ज्वालामुखी पर्वत के हैं। तो ये सारे के सारे जो उदाहरण है ऑप्शन नंबर ए वलित पर्वत के उदाहरण है। तो ए रहेगा हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 197, निम्न में से कौन सा अवसादित शैलों का उदाहरण नहीं है? ध्यान देना, निम्न में से कौन सा अवसादित शैलों का उदाहरण नहीं है? स्लेट, चूना पत्थर, कोयला, डी आपका है गैब्रो। तो यहाँ पर जो हमारा गैब्रो दिया गया है ये अवसादित शैलों का उदाहरण नहीं है। बाकी ये तीनों के तीनों हमारे क्या हैं, अवसादी शैलों के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 198, भूसन्नति का किससे घनिष्ठ संबंध है? ज्वालामुखी से है, भूकंप से है, गुरुत्वाकर्षण से है, डी है वलित पर्वत श्रेणी से है। तो भूसन्नति का जो संबंध है ये भूकंप से है। ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 199, पर्वत का पालना किसे कहा जाता है? देखिए ये काफ़ी बार पूछा गया है कि पर्वत का पालना किसे कहा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महासागर को, भूसन्नति को, सी है वलन को, डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो पर्वत का जो पालना कहा जाता है ये कहा जाता है भूसन्नति को। ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 200 और इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है क्रेटोजन संबंधित है, किससे संबंधित है? महाद्वीप से संबंधित है, भू संतुलन से संबंधित है, सी है पर्वत निर्माण से, डी आपका है उपर्युक्त सभी से। तो क्रेटोजन जो संबंधित है ये हमारा है पर्वत निर्माण से संबंधित, ये एक शब्द है जो पर्वत निर्माण से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर सी रहेगा राइट आंसर। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।